Very good morning to all of you, आज हम स्टेडी करेंगे फाइनेशियल स्टेटमेंट्स with अर्जस्टमेंट्स लास्ट लेक्चर में मैंने स्टेडी किया था फाइनेशल स्टेटमेंट्स के बारे लिए फाइनेशल स्टेटमेंट्स जिसके अंदर इनकिलूड करते हैं हम टेडिंग अकाउंट, प्रोफिट अनलोस अकाउंट, एन्ड बैलेंशिप अब उसके साथ कुछ क्या एड हो जाएंगी, अर्जस्टमेंट्स एड हो जाएंगी, तो जैसे ही अर्जस्टमेंट एड होती है, और अर्जस्टमेंट की खास बात क्या होती है, कि अर्जस्टमेंट जो भी गिवन होंगी, वो ट्राइल बैलेंस से निच्चे गिवन पहली बात और अज़ज़ेंट कोई भी होसकी कितने entry होंगी दो दो entry होंगी क्यों हुग कि वह trial balance में या तो लिखने से रह गई उन रिकॉर्ड इनastri इज पिर हमने उसकी रोंग पोस्टिंग कर दी ऐस मझ में या तो हमने लिखने से रहे गई वो ट्रायल बैलेंस के अंदर या फिर हमने उसकी रोंग पोस्टिंग कर दी रोंग अमाउंट की पोस्टिंग कर दी तो उसको हम 31st मार्च को लिख नहीं पाए और बाद में लिख रहे हैं उसको तो इसलिए हम उसकी अटी अर्जेस्मेंट की कितनी अट्री करते हैं दो अट्री करते हैं बाकी सारी पते एक जैसी रहेंगी शीर७ एज़श्मेंट एड़ हो Outstanding Expenses Outstanding Expenses Outstanding Expenses कों से होते हैं वो कर्चे जो हमने अभी तक पे नहीं किये हैं Outstanding Expenses are those expenses which are not paid yet जो अभी तक पे नहीं किये गए उसको हम क्या बोलते हैं Outstanding Expenses अब Outstanding Expenses की क्या एंट्री करेंगे Add In Relevant Expenses पहले तो क्या करो आप Relevant Expenses में Add कर दो दूसरा Balance Sheet की Liability साइट में शो कर दो Balance Sheet की Liability Side Show करता हूँ ठीक है एक तो कहा करो आप Add कर दो किसके अंदर Relevant Expenses Relevant Expenses का मतलब क्या होता है जैसे Rent है तो Rent में Add कर दो Salary है तो Salary में Add कर दो इस परकार Second Point क्या हमारे पास Outstanding Expenses के बाद Prepaid Expenses Prepaid Expenses कों से होते हैं जो हमने Expenses पहले ही Pay कर दी जैसे आपने मालोग अगर आप एक Business Man है आप कहाँ पर स्टाफ लगा हुआ है तो आपने स्टाफ को पहले ही क्या कर दिया Pay कर दिया तो उसको हम क्या बोलते है Prepaid Expenses अब जो Prepaid Expenses होते हैं इनके क्या एंट्री होगी Less Less कर दो किस में से Relevant Expenses में से Relevant Expenses Relevant Expenses क्या मतलब Rent है तो rent Salary है तो salary Wages है तो wages Relevant का मतलब है जो भी खर्चा होगा बस उसके बिचे Expense होना चाहिए Clear है? जो भी खर्चा होगा उसके बिचे क्या होना चाहिए Expense तो less कर देंगे आप Prepaid और कहां दिखाएंगे Assets Side of Balance Sheet Assets Side of Balance Sheet दूसरी Entry ये वह होगा Adjustment तीसरी होती है हमारे पास Depreciation Depreciation क्या होता है? आपने Depreciation वाले चेप्टर में पढ़ा था Decrease in the value of Assets Decrease in Value of Assets यानि किसी Assets की Value में क्या आजाना? कमी आजाना उसको हम क्या बोलते है? Depreciation Depreciation को क्या करना है? Less From Assets Assets में से क्या कर दो? Minus कर दो और दूसरा क्या कर रहा हूँ? Assets में से मैनस करने के बाद Profit and Loss की debit side में लगा दो ठीक है? तो अब हर आइटम आपको दो दो बारे में हम बता रहा हूँ पर पहले आइटम का आएंगी दूसरे आइटम का आएंगी यह A हो गया यह B हो गया ऐसे ही यह A है और यह B है अपने हर आइटम को record करते रहना है Clear है? Fourth क्या हमारे पास depreciation के बाद Accrued Income Accrued Income कोंसे होती है? वो income which is earned but not received which is earned but not received जो कमा तो ली लेकिन प्रापत नहीं होई तो पहले एंट्री का करोगे आप इसकी? Add In Relevant Income पहले तो क्या करना है आपने? Add करना है Relevant Income में तो दूसरे कहां दिखाना है? Balance Sheet की Assets है आप इनको एक copy पर note कर लेंगे ऐसी ऐसी total 20 बते आईएंगी मैं आपको रोज की 4 बते बताऊँगा ताकि आपको doubt ना रहे तो आपने आज की ये 4 बते note करनी है First, Second, Third, Fourth ये एक page पर note कर लेने के बाद आपने इसके बाद तीन या page खाली छोड़ देने है ताकि आपको पता चल रहे कि adjustment कैसे होती है अब मैं आपको ये चारो adjustment एक sum के थूँ समझाता हूँ Sum करने लगे है Trading and Profit and Low Account ये बना दिया हमने Trading and Profit and Low Account इस परकार बना देते हैं कुछ और यहां बनाते हैं Balance Sheet Balance Sheet Balance Sheet ये बना दिया हमने ठीक है और यहां पर कहले देंगे As, At जो Date होगी वो Date क्या है लखिया है हमारे आगे Date लखिया 31 March 2019 तो 31 March 2019 और यहां लखिदेंगे हम उपर अकाउंट का नाम Trading and Profit and Loss Account Profit and Loss तो यह आपने कर देने हैं सबसे पहले हमारे पास लिखा हुआ है Opening Stock अगर आप ध्यान से देख पाएं आपको मैं पहले समझा दूँ थोड़ा सा पहले यह Trading Portion रहेगा यहां तक और यह बाद में शुरू Portion होगा कौन सा Profit and Loss Account का तो अपने हलका सा टिक मर्क कर लेना है ताके आपको पता चल जाए भी कौन सा ट्रेडिंग का है Opening Stock है हमारे पास 20,000 तो यहां लिखेंगे आप डेविट साइट से यह Gratit है हमारे पास 2 Opening Stock कितना है Opening Stock? 20,000 Purchase हमारे पास 80,000 तो यहां लिखेंगे आप 2 Purchase 80,000 परचेज मैं यहां लिख रहा हम क्योंकि इस में से मैं Purchase Return क्या करूँगा? Minus करूँगा फिर हमारे पास Sales Return 6,000 Sales Return कहां से Minus उत्ती है? Sales से यह लिखें Sales Return Sales के बाद क्या है? Carriage Inverse वो यहां एक डेविट में? 2 Carriage Inverse Carriage Inverse है हमारे पास 3600 Carriage Outward हमारे पास 800 तो Outward Profit and Loss में आता होता है आगे Wages हमारे पास 42,000 यहां पर लिख रहे हैं क्योंकि इसके निचे Adjustment है तो जिसके निचे Adjustment होगी उसको हम एक बार यहां लिखने के बाद फिर हमारे पर Total करके लिखेंगे Wages के बाद हमारे पास Salaries तो Salaries Profit and Loss Account में आती है 2 Salaries के नाम से 27,500 Plant and Machinery हमारे असेट्स होती है और असेट्स है 90,000 की तो यहां लगा दे हैं आप Plant and Machinery कितने Plant and Machinery 90,000 की Plant and Machinery के बाद है हमारे पास Furniture 8,000 की तो यहां लगा दो आप Furniture 8,000 Debtors 52,000 तो यहां लगा दो आप Debtors 52,000 Debtors के बाद हमारे पास Bills Receivable 2,500 तो यहां लगा दो आप Bills Receivable 2,500 आगे Cash in Hand 6,300 ****- 400 Cash in Hand 63,000 Travelling Expenses हैं Trading Expenses हैं profit and loss के debit में रहेंगे क्योंकि Office से related कर्चय है यहां हमारे पास Traveling Expenses कितने Traveling Expenses 3,700 Traveling Expenses के बाद क्या हमारे पास Lighting Factory फेक्ट्री की मैंशन है तो फेक्ट्री फेक्ट्री की मैंशन है तो फेक्ट्री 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 फेक्ट गे ईंशोरेंस हमारे पास 15 ओं तो यहां लगा देक टू इंशुरेंस 15 ओं और ड्रोइंग्स क्या करते होते हैं हम क्यापिटल में से माइनास तो यहां पर आप ड्रोइंग्स लिखलें कि यहां हमारे पास दूरइंग्स 18000 तो सबसे पहले आपको items post करने आने चाहिए अगर आपको items post करने ही नहीं आएंगी तो दिक्कत रह सकती है आपके पास item post करने के बहाद ही आपके sum होगा अगर आपको item post करने में दिक्कत आ रही है तो आप पहले पिछला chapter दुबारा कर लें financial statements उसके अंदर आपको items पता लग जाएंगी कौन से कहा हैंगी फिर ये chapter होगा आपका ये तो सब्सक्राइबिट साइड की item हमारे पास credit side की item है credit side में पहले है sales sales है 2,70,000 तो यहां लगा देंगे आप sales 2,70,000 अगर आपके हमारे पास purchase return 4000 तो यहां से minus कर दो आप purchase return कितने के ये 4000 इसके बाद हमारे पास discount credit में हैं तो यहां पे लगा देंगे आप buy discount कितना है discount 5,2,000 इसके बाद हमारे पास sundry creditors creditors हमारे liability होती है तो कितने के हैं creditors यह हमारे पास 25,000 लगा दे इसके बाद हमारे पास bills payable यह भी liability होती हैं हमारे पास कितने bills payable यह हैं हमारे पास 1,800 capital हमारे पास 75,000 तो यहां पर क्या लखेंगे हम capital 75,000 आगे के हमारे पास पहली adjustment है stock 31,000 वाज 2019 was valued at 24,000 realizable value 30,000 इसमें stock दे रहे हैं हमारे पास कितने का है 24,000 realizable value is 30,000 तो हमारे पास जो यह stock है यह हमारे पास closing stock है और closing stock whichever is rest के rule से सलता है कि दोनों में से जो क्या होगा कम होगा 24 या 30 में से जो कम है वो लगाया जाएगा तो यहां पर लगा दोगा आप by closing stock कितना लगा देंगे आप 24,000 यह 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 लगा दें क्योंकि अरजश्मेंट है अरजश्मेंट की दो entries होगी आगे क्या है second wages outstanding है हमारे पास 3,000 wages के बारे मैंने क्या बताया था outstanding कोई भी हो एक तो add कर दो और एक liability में लगा दो तो कर देते हैं यहां पर add outstanding wages 3,000 तो यहां पर कितना होगा 45,000 और यह यहां लगा दो आप outstanding wages 3,000 आगे outstanding wages के बाद हमारे पास salary outstanding 25 तो यहां लगा दो add salary के अंदर यह add करेंगे मैं लेका दा ना add in relevant expenses तो salary है तो salary में आड कर दी wages है तो wages में आड कर दी outstanding salaries 25 तो टोल कितना होगा यहां पर 30,000 27,500 और 25 और यहां पर outstanding salaries भी लगा दो कितनी है 25 आगे का कहता है हमारे पास prepaid insurance है 300 अब insurance देखो यहां पर है 1500 पर हमारे पास अब इसमें से prepaid है prepaid मैंने बताया था minus कर देना तो यहां से क्या कर दिया आपने minus 1500 में से 300 गए कितने बचे 1200 और आप यहां पर assets में भी लगा दो prepaid insurance 300 और last adjustment है मेरे पास depression लगाना है आपने प्लांट मशीन दी पर फाइव परसेंट और फरनिचर पर लगाना है 20 परसेंट फरनिचर पर कितना लगाना है 20 परसेंट तो डेपिशन में आप को समझाया था क्या करना है assets में से minus और profit and loss की debit side में तो देखो 90,000 का 5% कितना होता है 45,500 माइनस कर दो यहां से क्या बचेगा 85,500 फरनिचर में से 20% माइनस कर दो 1600 गया कितना बचेगा यहां पर 6,400 अब जो दोनों depreciation है वो यहां पर भी लगा दो to depreciation on plant and machinery कितना लगाओगे 45,000 और furniture पर कितना लगाना है to depreciation on furniture यह कितना लगाना है आपने 1600 ठीक है तो यह लगा लेने के बाद आपने करना है का तो देखो जो भी एडलक्स करना लिख देंगे हम यहां पर 76,000 आजएगा यहां पर आएगा 2,64,000 अब यहां देखो 000882 और यहां भी क्या लगा देंगे हम 288 तो यह क्या लगा हम देखो 288,000 में से यह खर्चे माइनस कर दो देखो 36,000 और 14,000 कितने हुए पाँच और 45,000 पचास पचास और 20,000 सतर और 76,000 वन लैक फोटी सिक्स थाउज़ तो हमारे पास देखो जीपी कितना आएगा 14,000 बुक में से मैच कर लेते हैं कि क्या इतना ही आ रहा है जीपी बिल्कुल सही है जीपी हमारे इतना ही आ रहा है टू ग्रॉस प्रोफिट सीडी 1,42,000 कैसे निकाला है इसमें से सारे जो अपर वाले एक्सपैंसिस थे वो का कर दी हमने माइनस कर लेने के बाद आपने जो जीपी आया उसको यहां होतार लेना है ग्रॉस प्रोफिट बीडी 1,42,000 प्लस में बावन सो कितना वाज़ेगा हमारे पास 1,57,000 47,200 अब इसमें से यही टोटल यहां लिख दो 1,47,200 तो इसको टोटल करेंगा दोखाओ 30,000 और 10,000 तीस और दस कितने होगे चालीस और साथ 47 और एक 48 और चार बावन और तीम पचपन 55,000 56,500 57,600 57,800 58,500 58,500 58,500 मैनस कर देंगे इसमें से 58,500 तो हमारे पास केतना आ गया है यह 87,700 बिल्कुल आ गया है 87,700 बिल्कुल ठीक है यह क्या आ गया हमारे टू नेट प्रोफिट 87,700 बिल्कुल ठीक है और इसको कहां ट्रांसफर कर देंगे हम कैपिटल अकांट मैं ट्रांसफर टू कैपिटल अकांट इसको यहां लिया होगा एड नेट प्रोफिट 87,700 तो 87,700 75,000 तो कितना हो जगा यहां पर 162,700 माइनस कर तो आप 18,000 तो यहां के मारे पर 1,44,700 अब हम दोनों साइका टूटल क्या कर देंगे इक्वल करते हैं, तो दोनों साइट का टूटल इक्वल करने ले के बाद हमारे पास इनका सम क्या आना चाहिए इनका total क्या आना चाहिए, equal आना चाहिए, अगर total equal आ जाए, तब तो हमारा सम्माना जाएगा ठीक, otherwise हमारा सम्माना जाएगा गलत, आज मैंने आपको चार adjustments से little बाते पड़ाई, बाकी सारी trading and profitable loss के items सेम हैं बिलकुल, जैसे मैंने पहले किया था, बस चार बाते नहीं थी, ए add कर दो, prepaid minus कर दो, depreciation assets में से minus और profitable loss के debit side और एक बात है accrued income, accrued income हमने क्या करनी है, एक तो income में से add कर देनी है और एक balance sheet की asset side दिखा देनी है, आज के लिए तना करके, कल हम next topic study करेंगे, thank you.